नमस्कार, मैं श्रुति सिन्हा आगरा से यहाँ पर ब्रह्मा कुमारी परिसर में आई हूँ। सर्वप्रथम परमपिता परमात्मा परिसर परिवेश को सादर प्रणाम निवेदित करती हूँ। और मित्रों, जब यहाँ पर आई हूँ तो ऐसे सुखद अनुभव हो रहे हैं कि अनुभवों की एक लड़ियाँ सी पिरो गई हैं। और सबसे पहले तो परिसर में प्रवेश करते हुए हम लोग ज्ञान सरोवर आए, बिल्कुल स्वर्गिक आनंद। और जितने भी हमारे भाई और बहन हैं, दीदियाँ हैं, सबके चेहरे पे जो एक स्मित है, मुस्कान है, खुशी है, स्वयं खुश हैं और दूसरों को खुशी ये लोग जो बांट रहे हैं वो अंदर तक आह्लादित कर जाती है। ऐसा लगता है कि कोई इनके पास कोई स्ट्रेस नहीं, तनाव मुक्त है। और ये तनाव मुक्त हम इन चार दिनों में रहना जान गए हैं, लेकिन उसकी यथार्थता तब है जब हम अपने घर वापस जाएं और उसी पद्धति को जीवित रखें, वैसे ही जीवन शैली को अपनाएं जो सुबह से हम लोग यहाँ पे राजयोग के सेशन होते हैं और दीदी लोग जब बताती हैं आत्मा परमात्मा और उस परमात्मा से किस तरह से योग द्वारा मिलन हो सकता है, तो लगता है कि हम एक अलग ही संसार में आ चुके हैं। वो संसार जो अभी तक हम लोग को अज्ञात था, नहीं मालूम था, और विभिन्न मंदिर, मस्जिदों और गुरुद्वारों में जा रहे हैं, उस सत्य को, अखंड सत्य की जो ज्योति जल रही है उसको पहचानने के लिए जब यहाँ आते हैं तब मालूम होता है कि हाँ, वो ज्योति तो हर उर में है, हर हृदय में है विराजमान, उसको जलाएं कैसे। तो कवित्री हूँ, तो जब यहाँ पर कविता पाठ हुआ और मैंने शिवत्व को, उस परम बाबा को, उस परम कलाकार को समर्पित करते हुए अपनी तीन चार कविताएं जब सुनाई तो लगा लेखनी में ऐसे ही बाबा ऊर्जा भरते रहें और इसी प्रकार आध्यात्मिक लेखन मेरे लेखनी से निसृत होता रहे। बहुत ही खुशी होती है कि जब हम यहाँ आकर सीखा कि कैसे मैं से हम की ओर प्रवृत्त हूँ, मैं कहीं लोप होता चला गया और हम स्वतः अंतःकरण में यहाँ पर दीदियों के जो हम लोगों ने स्पीचेस सुनी, प्रीचिंग सुनी, वो बढ़ता चला गया। सबसे पहली बात, सहज योग बंद आंखों से ना करके सहज रूप से खुली आंखों से करना सीखा, जो एक बहुत ही अद्भुत कहना चाहिए।
हम लोग शब्दातीत हो जाते हैं, शब्द से परे वो अनुभव हो जाता है और वो अनुभव वाकई अनुभवित होता है। जो लोग कहते हैं कि ध्यान तो लगता ही नहीं, लेकिन ध्यान करने की पद्धति जब यहाँ जानी तब लगा ध्यान तो लग सकता है। और उस परम पिता परमेश्वर बाबा की जब कृपा होती है वो अनुभूत होता है। एक छोटा सा अनुभव साझा करना चाहूँगी आप सबसे कि मैं जब आगरा से चली तो मुझे लग रहा था एक हफ्ते तक, 7 दिन तक कैसे मेरा परिवार बिना मेरे रहेगा। लेकिन जब भी मैं फ़ोन पे बात कर रही हूँ तो वो लोग कहते हैं बहुत आराम से सब कुछ हो रहा है, सारी व्यवस्थाएं बिल्कुल वैसे ही चल रही हैं जैसे आप थी। तब लगा कि हम तो कुछ कर ही नहीं सकते हैं, जो कुछ करते हैं वो परम पिता परमेश्वर करते हैं और हमें ये वहम होता है जो कुछ कर रहे हैं हम कर रहे हैं। बातें हम लोग बहुत बड़ी-बड़ी करते हैं लेकिन उन नैतिक मूल्यों की वस्तुतः प्रतिष्ठापना नहीं कर पाते हैं। यहाँ सीखा क्षमा कर दो, अगर कोई गलती होती है तो क्षमा कर दो, क्षमा करना सीखा। कहते हैं कि क्षमा कर दे लेकिन दिल से नहीं करते, वो दिल से करना सीख रही हूँ और कोशिश करूँगी कि ये वहाँ पे भी सेंटर में भी जाकर कि कुछ और सीखूँ और इस तरह के जो नैतिक मूल्य हैं वास्तव में अपने हृदय में, अंतःकरण में प्रतिष्ठापित करूँ। और इन जैसी स्मित मुस्कान जो लिए ये भाई बहन घूमते हैं बिना मेकअप के, जो इतने सुंदर, क्या उन्नत ललाट है, वास्तव में बिना मेकअप के आप इतने खूबसूरत लगते हैं कि हम लोग आपके सामने कुछ नहीं है। और वो जो ईश्वरीय मेकअप आपको जो बाबा ने दिया हुआ है वो हम सबको इतना अंदर से आनंदित करता है कि लगता है हम आप जैसे बने, कितने दुर्गुणों से भरे हुए हैं और आप जैसे निश्चल बने। जो बात यहाँ पर बताई कि कैसे सतयुग वापस आएगा और कैसे वो जो चक्र, सृष्टि चक्र चल रहा है वो कैसे आएगा वापस, तो लगा कि कितने अज्ञान में थे। गीता बहुत पढ़ा, मानस बहुत पढ़ा, भागवत बहुत पढ़ा, लेकिन जीवन में नहीं उतारा। तो उसको जीवन में उतारने के लिए आप सभी का, परम पिता बाबा का और यहाँ परिसर में उपस्थित सभी हमारे भाई और बहनों का, दीदियों का, दादियों का बहुत ही धन्यवाद करती हूँ। ओम शांति।